नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में रणवीर सिंह की बहन गायत्री रंधावा का रोल प्ले करने वाली अंजलि आनंद ने फिल्म में अपने किरदार के बारे में बात की। अंजलि ने फिल्म में अपने कैरेक्टर के बारे में कहा कि उन्हें स्क्रिप्ट पढ़कर बहुत खुशी हुई। अंजलि ने कहा कि उन्हें देखकर अच्छा लगा कि आखिरकार उन्हें कोई ऐसा किरदार मिला है जो कॉर्नर में खड़े होकर चिप्स या मिल्कशेक खाने की बजाय खुद अपने लिए खड़ा हो सकता है। फिल्म में गायत्री रंधावा मोटी होने की वजह से अंडर कॉन्फिडेंट है और रोज़ अपने घर वालों के ताने सुनती है। आलिया के कैरेक्टर रानी से प्रेरित होकर गायत्री खुद अपने लिए स्टैंड लेती है। उनके किरदार को काफ़ी पसंद किया गया है। अंजलि आनंद ने खतरों के खिलाड़ी तेरह से अपनी पहचान बनाई थी। उन्होंने इस फिल्म के साथ अपना बॉलीवुड डेब्यू किया है। करण जौहर की फिल्म से डेब्यू करने पर अंजलि ने कहा कि उन्होंने बचपन से ही सपना देखा कि वो किसी दिन करण जौहर की फिल्म में काम कर सके। अंजलि ने यह भी कहा कि जब उन्हें ये पता चला कि उन्हें ओवरवेट लड़की का रोल ऑफर किया गया तो वो उदास हो गई, लेकिन वो करण जौहर और धर्मा प्रोडक्शन को मना नहीं करना चाहती थी। अंजलि ने बताया, फिल्म में अंजलि ने जया बच्चन के सामने अपना स्टैंड लेते हुए एक डायलॉग डिलीवर किया था। जब मैंने अपना पार्ट खत्म किया तो मैंने देखा कि जया बच्चन की आंखों में आंसू आ गए थे, जबकि उनके किरदार को गुस्से में होना था। सीन कट होने के बाद जब मैंने जया बच्चन से बात की तो उन्होंने कहा कि मुझे रोते हुए देखकर उन्हें भी रोना आ गया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।